Assalamu Alaikum एवरीवन, मैं हूं Awais और आज की Video में आप लोगों के लिए लेकर आया हूं Sheaffer कंपनी का पाउडर foundation, जो कि बहुत अच्छा सेल होता है मार्केट में और ब्यूटी पार्लर्स में भी यूज़ किया जाता है। तो आज की Video में मैं आपको इसके शेड्स भी दिखाने वाला हूं कि इसके कौन से नंबर का कौन सा शेड होता है और साथ ही आप लोगों को अप्लाई कर कर भी दिखाऊंगा कि आपने इसको किस तरीके से यूज़ करना है। फिर लास्ट में हम करेंगे इसका वाटर टेस्ट, क्योंकि इसके ऊपर मेंशन किया गया है कि ये वाटरप्रूफ भी है, ऑयल कंट्रोल भी है। तो हम चेक करेंगे कि कितना वाटर प्रूफ है ये। तो करते हैं अपनी आज की Video को भी स्टार्ट। बस इससे पहले जल्दी से Video को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी और भी न्यू आने वाली मजीद वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहे।
तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को Sheaffer कंपनी के इस पाउडर foundation के कुछ शेड्स दिखा देता हूं ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए अगर आप भी इसको बाय करने का सोच रहे हैं कि इसके कौन से नंबर का कौन सा शेड होता है। तो सबसे पहले जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ ओपन कर कर, ये है इसका 16 नंबर। साथ ही अगर हम बात करें इस पाउडर foundation के पैकिंग की, तो ये आप लोग देख सकते हैं सिंपल सी पैकिंग है इसकी। और साथ ही अगर बात की जाए इसकी प्राइस की, तो प्राइस भी रीज़नेबल है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ इसकी प्राइस है और बहुत अच्छी इसकी सेल है, बहुत अच्छा ये सेल हो रहा होता है मार्केट में Sheaffer का पाउडर foundation. Sheaffer की इसके अलावा भी जो बाकी makeup प्रोडक्ट्स हैं अच्छी सेल होती है मार्केट में। तो ये आप लोग देख सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त शेड है ये 16 नंबर। बल्कि मैं आप लोगों को थोड़ा सा अप्लाई कर कर भी दिखा देता हूँ, ये आप लोग देख सकते हैं। साथ ही मेरे पास इसके दो शेड्स और अवेलेबल हैं, वो भी मैं आप लोगों को ओपन कर कर दिखा देता हूँ। ये है मेरे पास इसका एवरी नंबर, ये शेड भी इसका बहुत अच्छा है। और साथ ही मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि ये Sheaffer कंपनी का पाउडर foundation ब्यूटी पार्लर्स में भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इस पर मेंशन भी किया गया है कि ये ऑयल कंट्रोल भी है और वाटर प्रूफ भी है और आपको थ्री एक्स कवरेज देता है। तो इसका एवरी शेड भी मैं आप लोगों को चेक करा देता हूँ। अगर आप लोग इसको फ़र्स्ट टाइम बाय कर रहे हैं और बाय करना चाहते हैं तो आप इसका एवरी शेड भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत अच्छा शेड है इसका ये। अगर आप येलो टोन में अपना makeup करते हैं, ये आप लोग देख सकते हैं, ये शेड है इसका एवरी कलर का। एक मेरे पास इसका ये नेचुरल नंबर है, ये भी मैं आप लोगों को ओपन कर कर इसका भी शेड चेक करा देता हूँ।
तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये इसका लाइट शेड है। अगर आपका कलर फेयर है तो फिर आप इसका नेचुरल कलर ट्राई कर सकते हैं। और साथ ही मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इसमें हल्की सी शाइन भी है, जो कि मेरे कैमरे में नज़र नहीं आ रही सही तरीके से, लेकिन हल्की सी शाइन भी है इस कलर के अंदर और बहुत अच्छा सेल होता है इसका नेचुरल नंबर भी। अब मैंने आपको इसके शेड्स दिखा दिए ये तीन। तो अब हम बात कर लेते हैं कि अगर आप शेफर कंपनी का ये पाउडर foundation बाय कर लेती हैं तो फिर आपने इसको किस तरीके से यूज़ करना है। शेफर कंपनी के इस पाउडर foundation को आप दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, लूज़ पाउडर के तौर पर भी और foundation के तौर पर भी। तो दोनों तरीके से मैं आप लोगों को अप्लाई कर कर दिखाता हूँ। ये पाउडर foundation ऑलरेडी मेरे अपने घर में यूज़ हो रहा है, तो यही वाला मैं आप लोगों को अप्लाई कर कर दिखाने वाला हूँ और नेचुरल शेड है ये। तो पहले मैं अपना हाथ पर अप्लाई कर लेता हूँ kryolan कंपनी की tv paint stick. अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी बेस पहले अप्लाई कर सकते हैं। तो अब अच्छे से मैं पहले इसको ब्लेंड कर लेता हूँ। तो ये आप लोग देख सकते हैं मैंने अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया है जो स्टिक हमने अप्लाई की थी उसको। तो अब इसके ऊपर हम अप्लाई करते हैं शेफर कंपनी का powder foundation as a loose powder. थोड़ा सा लगाने के बाद आपने इसको दोबारा से इस तरीके से झाड़ लेना है ताकि ज़्यादा ना लगे ये। तो ये आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से आप इसको एज अ लूज़ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या आपने इसको एज अ foundation किस तरीके से यूज़ करना है। तो पहले आपने थोड़ा सा बिल्कुल पाउडर foundation निकाल लेना है ये किसी भी बाउल वगैरह में, और पाउडर foundation निकालने के बाद फिर आपने इसके अंदर ऐड कर लेना है थोड़ा सा वाटर या फिर रोज़ वाटर वगैरह। तो थोड़ा सा वाटर भी ऐड कर लेता हूँ मैं इसके अंदर। अब अच्छे तरीके से आपने बना लेना है इसका मिक्सचर।
तो ये आप लोगों को मैं करीब से दिखाता हूँ। इस foundation को मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और आपने भी इसको इस तरीके से बनाना है कि ये foundation ना ज़्यादा थिक हो ना ज़्यादा थिन हो और ना ही कोई बबल वगैरह हो इसके अंदर। ये आप देख सकते हैं। सेम इसी तरीके से आपने भी इसको मिक्स करना है वाटर वगैरह के साथ। तो अब ये foundation मैं आपको अपने दूसरे हाथ पर अप्लाई कर कर दिखाता हूँ। तो इस पर भी पहले हम थोड़ी सी स्ट्रीक अप्लाई कर लेते हैं kryolan कंपनी की ही। अब जल्दी से कर लेता हूँ मैं इसको भी ब्लेंड। तो अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया मैंने स्ट्रीक को। अब इसके ऊपर हम अप्लाई करते हैं अपना foundation जो कि हमने खुद बनाया है। ये आप लोग देख सकते हैं इस तरह का तैयार होगा ये foundation. बिल्कुल बारीक लेयर के अंदर आपने लगाना है इसको भी, foundation को। तो अब मैं अच्छे तरीके से इसको भी ब्लेंड करता हूँ पहले, उसके बाद देखते हैं कि किस तरह का ये foundation हमारा लग रहा है। तो ये आप सब देख सकते हैं मैंने अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया है पाउडर foundation को भी। तो लगने के बाद जब आप इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड करेंगे तो लास्ट में आपको ये इस तरह की लुक देगा। और साथ ही अब हम करते हैं इसका वाटर टेस्ट। जैसा कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इसके बॉक्स पर मेंशन किया गया है कि ये ऑयल कंट्रोल भी है, वाटरप्रूफ भी है। तो अब हम इसका वाटर टेस्ट करते हैं कि कितना waterproof है ये। और दूसरे हाथ पर भी हम चेक करते हैं ताकि हमें अच्छे तरीके से आइडिया हो जाए कि अगर आप इसको as a loose powder use करें या foundation के तौर पर तो कितना waterproof है ये। तो मैं आप लोगों को करीब से चेक करा देता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से आइडिया हो जाए कि कितना waterproof है ये, आप लोग खुद देख सकते हैं। दूसरे हाथ का भी चेक कर लेते हैं हम। ये आप चेक कर सकते हैं, वाटर टेस्ट आप लोगों के सामने है। अब लास्ट में मैं आप लोगों को ये foundation डायरेक्ट भी अप्लाई कर कर दिखा देता हूँ कि अगर आप इस foundation को डायरेक्ट अपनी स्किन पर अप्लाई कर लेते हैं तो ये आपको किस तरह की लुक देगा। और साथ ही मैं आप लोगों को ये भी बताता चलूँ कि जब आप इस पाउडर foundation को बनाएं तो लगाते ही आप लोगों ने इसको यूज़ करना है, मतलब आपने इसको बनाकर रखना नहीं है वरना ये ड्राई हो जाएगा।
तो पाउडर foundation को मैंने अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया है। तो एक बार मैं आप लोगों को करीब से दिखा देता हूँ, या आप चेक कर सकते हैं लाइंस वगैरह। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप शेफर कंपनी का ये पाउडर foundation बनाकर और डायरेक्ट अपने फेस पर अप्लाई कर लेते हैं तो आपका makeup बिल्कुल भी अच्छा होने वाला नहीं है। तो आपने इसको इसीलिए किसी भी makeup स्टिक या बेस वगैरह के साथ यूज़ करना है।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी आज की Video भी पसंद आई होगी। और अगर आप में से भी कोई शेफर कंपनी का ये पाउडर foundation यूज़ करता है तो आपने नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपको ये कैसा लगता है। तो आप करता हूँ अपनी Video को एंड और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट Video में। अल्लाह हाफिज़।